Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK YouTube channel पे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर झारखंड राज्य से संबंधित जनरल नॉलेज के सामान्य ज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आया हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, नॉलेजेबल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, झारखंड राज्य की स्थापना कब हुई थी? झारखंड राज्य की स्थापना कब हुई थी? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। टोटल पचास क्वेश्चन है, पचास क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही होते हैं आपको कमेंट करके हमें बताना है, खुद का नॉलेज चेक करना है। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए पंद्रह नवंबर दो हज़ार। तो पंद्रह नवंबर वर्ष दो हज़ार में झारखंड राज्य की स्थापना। क्वेश्चन नंबर दो, झारखंड राज्य का क्षेत्रफल कितना है? झारखंड राज्य का क्षेत्रफल कितना है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है option C seventy nine thousand seven hundred fourteen, उन्नासी हज़ार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है झारखंड राज्य का क्षेत्रफल। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थ्री, झारखंड राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? झारखंड राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी बाबूलाल मरांडी। तो बाबूलाल मरांडी थे झारखंड राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री। अगला क्वेश्चन, झारखंड का राजकीय पशु क्या है? झारखंड का राजकीय पशु क्या है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए हाथी है झारखंड का राजकीय पशु। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर को झारखंड का शिमला कहा जाता है? किस शहर को झारखंड का शिमला कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी रांची है झारखंड का शिमला। तो रांची को झारखंड का शिमला कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, झारखंड का सबसे बड़ा खनन क्षेत्र कौन सा है? झारखंड राज्य का सबसे बड़ा खनन क्षेत्र कौन सा है? कृपया इसका आंसर आप कमेंट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अगर आपने चुना है ऑप्शन डी धनबाद, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। यहाँ पे ऑप्शन डी धनबाद सही हो जाएगा। झारखंड का सबसे बड़ा खनन क्षेत्र है धनबाद। अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य में अभ्रक की खानें कहाँ पाई जाती है? झारखंड राज्य में अभ्रक की खानें कहाँ पाई जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। कृपया इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी कोडरमा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कोडरमा है जहाँ पे अभ्रक की खानें पाई जाती है अधिक मात्रा में। तो आपको याद रखना है। तो झारखंड राज्य में अभ्रक की खानें कहाँ पाई जाती है? तो कोडरमा में पाई जाती है। नेक्स्ट, झारखंड का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? झारखंड राज्य का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? सोचिए इसका answer. Very very simple question है, कृपया इसका आंसर कमेंट करें। तो इसका आंसर है option D Jamshedpur. Option D Jamshedpur सही हो जाएगा। यहाँ पे झारखंड का सबसे बड़ा नगर है। नेक्स्ट, किस काल में झारखंड को खोखरा के नाम से जाना जाता था? किस काल में झारखंड को खोखरा के नाम से जाना जाता था? तो यहाँ पे आंसर डायरेक्ट आ गया, एक्चुअली समझ जाते हैं हम। ऑप्शन ए गुप्त काल में, गुप्त काल में झारखंड को खोखरा के नाम से जान, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए गुप्त काल में झारखंड को खोखरा के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट, राज्य में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? झारखंड राज्य में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कृपया इसका आंसर आप कमेंट करें। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी हिंदी। तो हिंदी भाषा सर्वाधिक बोली जाती है झारखंड राज्य में। नेक्स्ट, झारखंड की औद्योगिक राजधानी कहाँ जा, कहा जाता है? तो झारखंड राज्य की औद्योगिक राजधानी किसे कहा जाता है? कृपया इसका आंसर कमेंट करें। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी जमशेदपुर। तो जमशेदपुर को टाटा नगरी भी कहा जाता है, इसे झारखंड की औद्योगिक राजधानी भी कहा जाता है। नेक्स्ट, झारखंड राज्य में चेरो विद्रोह, चेरो विद्रोह किस वर्ष हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। कृपया इसका आंसर कमेंट करें। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए 1770, 1771, 1770 71 ईस्वी में हुआ था झारखंड राज्य में चेरो विद्रोह। नेक्स्ट, झारखंड राज्य में कनाडा बांध किस नदी पर स्थित है? झारखंड राज्य में कनाडा बांध किस नदी पर स्थित है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट कीजिए।
तो इसका आंसर है ऑप्शन सी मयूराक्षी नदी। तो मयूराक्षी नदी पर स्थित है कानाडा बांध। अगला question, question number 15, important question है ये, झारखंड राज्य की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना है। तो झारखंड राज्य की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना का नाम क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही हो जाएगा, दामोदर नदी परियोजना। तो दामोदर नदी घाटी परियोजना झारखंड राज्य की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, झारखंड राज्य में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? झारखंड राज्य में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी लाल मिट्टी पाई जाती है झारखंड राज्य में सबसे अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की औद्योगिक राजधानी जमशेदपुर शहर किस नदी के किनारे स्थित है? झारखंड की औद्योगिक राजधानी जमशेदपुर शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए स्वर्ण रेखा नदी। तो स्वर्ण रेखा नदी के किनारे स्थित है झारखंड की औद्योगिक राजधानी जमशेदपुर शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड का एकमात्र जिला जहां गंगा नदी बहती है। तो झारखंड राज्य की कौन से जिले में गंगा नदी बहती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी साहेबगंज। तो साहेबगंज गंज जिले में गंगा नदी बहती है। नेक्स्ट, झारखंड के किस जिले में हुंडरू जलप्रपात स्थित है? तो हुंडरू जलप्रपात झारखंड के कौन से जिले में है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी रांची में स्थित है झारखंड में हुंडरू जलप्रपात। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, झारखंड में बहने वाली किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? झारखंड में बहने वाली किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी दामोदर नदी। तो झारखंड में बहने वाली दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। ऑप्शन बी दामोदर नदी सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, राजमहल कौशल अभ्यारण्य, राजमहल कौशल अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में स्थित है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी साहेबगंज। तो साहेबगंज जिले में स्थित है राजमहल कौशल अभ्यारण्य। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। बिरसा भगवान जैविक उद्यान, बिरसा भगवान जैविक उद्यान झारखंड के किस जिले में स्थित है?
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए रांची में स्थित है बिरसा भगवान जैविक उद्यान। नेक्स्ट, झारखंड राज्य के किस जिले में तोप चाची झील स्थित है? झारखंड राज्य के किस जिले में तोप चांची झील स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट कीजिए, कृपया इसका आंसर फटाफट कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए धनबाद। तो झारखंड राज्य के धनबाद जिले में तोप चांची झील स्थित है। अगला क्वेश्चन, चावल अनुसंधान केंद्र। तो चावल अनुसंधान केंद्र झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चावल अनुसंधान केंद्र झारखंड के कौन से जिले में है? सोचिए इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी हजारीबाग जिले में स्थित है चावल अनुसंधान केंद्र झारखंड में। ऑप्शन बी हजारीबाग सही हो जाएगा। नेक्स्ट, झारखंड में किसे पहाड़ों की रानी कहा जाता है? झारखंड राज्य में किसे पहाड़ों की रानी कहा जाता है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, सोचिए इसका आंसर। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए नेतरहाट। तो नेतरहाट को झारखंड में पहाड़ों की रानी कहा जाता है। तो झारखंड का सबसे ठंडा स्थान भी नेतरहाट है और झारखंड का सबसे ऊंचा स्थान भी नेतरहाट है, इसे पहाड़ों की रानी कहा जाता है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट, जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड में सर्वाधिक कौन सी जनजाति पाई जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, झारखंड जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड में सर्वाधिक कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी संथाल। तो जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड में सर्वाधिक संथाल जनजाति पाई जाती है। दोस्तों अभी तक अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेगी। दोस्तों हमारे वीडियो आपको अच्छा लग अच्छा लगा हो, क्वेश्चन आपको अच्छे लगते हो तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी है? झारखंड राज्य की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कृपया कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी दामोदर नदी। झारखंड राज्य की सबसे प्रदूषित नदी है दामोदर नदी। अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य का कौन सा स्थान बौद्ध काल के दौरान बुद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र था? झारखंड राज्य का कौन सा स्थान बौद्ध काल के दौरान बुद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कृपया कमेंट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
तो इसका आंसर है ऑप्शन डी धनबाद। तो झारखंड राज्य का धनबाद स्थान जहां बौद्ध काल में दौरान बुद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र था। अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य का कौन सा जिला साइंस सिटी के नाम से जाना जाता है? झारखंड राज्य का कौन सा जिला साइंस सिटी के नाम से जाना जाता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी रांची। तो रांची साइंस सिटी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, झारखंड राज्य का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? झारखंड का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है झारखंड राज्य में? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रीय राजमार्ग 33। तो राष्ट्रीय राजमार्ग 33 झारखंड राज्य का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट, झारखंड राज्य की उपराजधानी है। तो झारखंड राज्य की उपराजधानी कौन सी है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो, कृपया इसका आंसर कमेंट कीजिए। नेक्स्ट, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी दुमका है। क्षमा चाहते हैं, इसका आंसर ऑप्शन सी दुमका हो जाएगा, झारखंड राज्य की उपराजधानी। नेक्स्ट, झारखंड के किस जिले से होकर कर्क रेखा गुजरती है? झारखंड के किस जिले से होकर कर्क रेखा गुजरती है? कृपया इसका आंसर कमेंट करें। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी हजारीबाग। यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, हजारीबाग, याद रखना है आपको। तो हजारीबाग से होकर कर्क रेखा गुजरती है। अगला क्वेश्चन, झारखंड का प्रथम बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? झारखंड राज्य का प्रथम बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी तिलैया। तो तिलैया में झारखंड का प्रथम बिजली घर स्थापित किया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, तिलैया जल विद्युत परियोजना। तिलैया जल विद्युत परियोजना झारखंड में किस नदी पर स्थापित है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। कृपया इसका आंसर आप कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी बराकर नदी। तो तिलैया जल विद्युत परियोजना बराकर नदी पर स्थापित है। नेक्स्ट, झारखंड में प्रथम रेल मार्ग कब बनाया गया था? झारखंड राज्य में प्रथम रेल मार्ग कब बनाया गया था? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी 1845, 1845 में झारखंड में प्रथम रेल मार्ग बनाया गया था। नेक्स्ट, भारत का सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना झारखंड के किस जिले में स्थित है? भारत का सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना झारखंड के किस जिले में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। सोचिए इसका आंसर।
तो इसका आंसर है ऑप्शन डी बोकारो। तो भारत का सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना बोखार बोकारो झारखंड के बोकारो में जिले में स्थापित किया गया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 37, झारखंड राज्य का आकार किसके समान है? तो झारखंड राज्य का आकार कैसा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए चतुर्भुज। तो झारखंड राज्य का आकार चतुर्भुज है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट, झारखंड राज्य में किस स्थान पर सूर्य मंदिर स्थित है? झारखंड राज्य में किस स्थान पर सूर्य मंदिर स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है बांदा या बुंदू, ऑप्शन सी बुंदू सही हो जाएगा। बुंडू में है झारखंड राज्य में सूर्य मंदिर एकमात्र। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। झारखंड के किस क्षेत्र में नलकूप के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? झारखंड के किस क्षेत्र में नलकूप के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, लोहरदगा। तो लोहरदगा में नल, नलकूप के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40, झारखंड राज्य में चांडिल जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। झारखंड राज्य में चांडिल जल विद्युत परियोजना या योजना किस नदी पर स्थित है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो कृपया इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर है option B Swarnarekha. Option B सही हो जाएगा, स्वर्ण रेखा नदी पर स्थापित है चांडिल जल विद्युत परियोजना। अगला question, question number 41, important question है ये, झारखंड के किस क्षेत्र को खनिज भंडार कहा जाता है? झारखंड राज्य के किस क्षेत्र को खनिज भंडार कहा जाता है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी दामोदर घाटी। तो दामोदर घाटी को खनिज भंडार कहा जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, दामोदर घाटी या छोटा नागपुर पठार को खनिज भंडार कहा जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन में, झारखंड राज्य की पूरब में पूरब से पश्चिम की लंबाई कितनी है? झारखंड राज्य की पूरब से पश्चिम की लंबाई कितनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो, कृपया कमेंट कीजिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए चार सौ तिरसठ, four hundred sixty three kilometre है झारखंड राज्य की पूर्व से पश्चिम लंबाई। और उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है कृपया कमेंट कीजिए।
क्वेश्चन नंबर 43, झारखंड की कौन सी नदी किकट नाम से प्रसिद्ध है? झारखंड की कौन सी नदी को किकट नदी भी कहा जाता है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी पुनपुन। तो पुनपुन नदी को किकट नाम से प्रसिद्ध प्रसिद्ध है पुनपुन नदी। अगला क्वेश्चन, झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? झारखंड राज्य का राजकीय पुष्प कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी पलास। यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, पलास है झारखंड का राजकीय पुष्प। नेक्स्ट, झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? झारखंड राज्य का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बूढ़ा गांग जलप्रपात। यहाँ इसे लौंधा गांग जलप्रपात भी कहते हैं। ऑप्शन बी झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। कहीं पे हुंडरू जलप्रपात भी दिख रहा है। यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, झारखंड में पहला तांबा प्रगलन केंद्र कहाँ पर है? झारखंड में पहला तांबा प्रगलन केंद्र कहाँ पर स्थित है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी घाटशिला। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, घाटशिला में झारखंड राज्य का पहला तांबा प्रगलन केंद्र। नेक्स्ट, झारखंड राज्य में झूमर गीत किस अवसर पर गाया जाता है? झारखंड राज्य में झूमर गीत किस अवसर पर गाया जाता है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। सोचिए इसका answer, very very important question है ये। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी सही हो जाएगा यहाँ पे, पर्व त्योहार के अवसर पर। ऑप्शन बी पर्व त्योहार के अवसर पर झूमर गीत गाया जाता है, याद रखना है ये। तो पर्व त्योहार के अवसर पर झारखंड में कौन सा गीत गाया जाता है? तो झूमर गीत। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। झारखंड में जंजाइन गीत, तो जंजाइन गीत किस अवसर पर गाया जाता है? झारखंड में जंजाइन गीत किस अवसर पर गाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट कीजिए। अगर आपने चुना है ऑप्शन ए, तो यहाँ पे ऑप्शन ए संतान उत्पत्ति के अवसर पर, तो बिल्कुल सही हो आप। ऑप्शन ए संतान उत्पत्ति के अवसर पर गाया जाता है जंजाइन गीत। Question number 49 important question है ये, झारखंड की किस जनजाति का प्रधान देवता सिंह बोंगा है? तो झारखंड राज्य की किस जनजाति का प्रधान देवता सिंह बोंगा है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
सोचिए इसका आंसर। यहाँ पे ऑप्शन बी मुंडा सही हो जाएगा। तो मुंडा जनजाति का जनजाति के प्रधान देवता सिंह बोंगा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन, किस काल में झारखंड राज्य को कुकरा के नाम से जाना जाता था? किस काल में झारखंड राज्य को कुकरा के नाम से जाना जाता था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। सोचिए इसका आंसर। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी मुगल काल। तो मुगल काल में झारखंड को किस नाम से जाना जाता था? तो कुकरा के नाम से जाना जाता है। याद रखना है आपको। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। अगर आपको पत, आ, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारे Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी हम हमारा नॉलेज शेयर करते हैं तो वहाँ पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।